बैठ जो नीचे बैठ जो आज मैं बताऊँगा कि जैसे माता जी को गुठने में दर्द है नीचे बैठ ही है नीचे बैठने में बैठते ही होने अपने गुठनों को पकड़ लिया तो इस तरीके से आज के टाइम में कम उम्मर में भी बहुत कम उम्मर में लड़कों को इतनी सारी समश्यारी है गुढ़ने की आज उस गुढ़ने की समश्या के लिए मैं खाने पीने में क्या खाना हैं क्या नहीं खाना और इसके लिए बहुत अच्छा पॉइंट बता हुआ जो आप अपने घर पर बहुत आराम से treatment दे सकते ही और बिलकुँ ठी कर सकते ही तो मैं आज बताता हूँ आपको माताजी आप सीधे लेड़ जाएए बहुत अच्छा पॉइंट है और इसको आप कहीं पर भी अपने घर पर कर सकते हैं बिना किसी मशीन के जैसे पेशेंट के किसी को भी आराम से सीधा लिटा लेए और लिटा लिटाएं एक गद्दे पर लिटाएं जिससे कि पेशेंट को स्पाइन में या कहीं पर भी तकलीप जैसे पर लिटाएं जैसे परबूद या कमसे पर लिटाएं एक गद्दार करना है या तीज़िक्ति पर कम चकम 20 बार करना है एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, केरे, सौधर, पंद्रह, सोलह, सत्रह, ठारह, उन्नीस, बीस हमने धान रगना है कि हमने जो काउंटिंग की है ऐसे एक दूसरे के अपोजिट हाथ चलाए हमारा हमने चलाए हमारा प्यार, इसके बाद हमने चवार घुटने के आसपास, यह हमना कैप है नी कैप है नी कैप के एक हाठ इदर होना ज़िए एक हात इदर तो हमारा नी कैप लुक्ली बीच में है और हमने इस तर engagement इस तर्फी से 20 वार द्वार करना है और इतना यूनिक टीटमेंट है कि किसी के कितने भी घुठने किसे हुए हो तो यह बिलकुल 100% ठीक करेगा इस तरीके से घुठने के आसपास के जो लिंगामेंट्स हैं टेंडेंस हैं वहाँ पर हमने ब्लेड स्रकुलेशन बढ़ाना है और इस तरीके से धीमे धीमे जिनके गुठने खराब होते हैं तो गुठने खराब होने की बजय यह है कि गुठने के आसपास ब्लेड स्रकुलेशन कम हो जाता है और वहां नसे सूखने लगती है और फिर कहते हैं कि ग्रीश कम हो गया तो इस तरीके से यह बहुत अच्छा टीटमेंट है और आपको ध्यान हैं ऐसी चीज़ा ज्यादा ना खाएं और किलशन वाली चीज़ मीर चीज़ां जैसे की पनीर है मखाने हैं और अख्रोट है बढाम है दूद है ऐसी चीज़ा खाए जिससे के ग्रीशन है सब्पारों एक्स्रे कराके भी चेक कर सकते हैं. कि लगाता करने के बाद आप एक्सरी में भी ठीक हो जांगे इसके बाद हलका सा पेशेंट को पृस्यों लब congrats और लब congrats में ल्डुटा लिटाने के बाद जिस गुठणै में तकलीप हैं एक पिलू लगा आले हल्का सा अराम से और पिख रबुथने के बिकुल नीचे होना चीह एहां हो कि घुटना आगे हैं आराम से लगा लिए और जिस ट्रेटमें दे रहेते ती अथि आगे वही घुटना स्थिर रोल है। अब गुठने के पीछे जिनके गुठने खराब होते है या एक गाट बन जाती है गिल्ट बन जाती है कोई भी अपने पैरों में चेक कर सकता है या जो गिल्ट बनती है इस गिल्ट को घोलने से गुठना बिल्कुल ठीक होगा और इसका गुठने का सबसे अच्छा तरीका है कि यहां हमने clock wise करना है आराम आराम से जैसे हमने 5 मिनट वहां पर किया है तो यहां पर भी हमने ऐसे धीमरी में ये clock wise करना है इस clock wise से जैसे guilt गोल जाएगा गुठने के अंदर तागत आने लगेगी लिंगामेंट अपने ठीक होने लगेंगे और पेशेंट को चलने में बिलकुल आसानी से चलेगा यह बहुत अच्छा तरीका है उसके बाद हमने हलका सा रेव करना है आराम से ऐसे टेक्निक बनाने हाथ की और गुठने के जश्ट प करना है कि जैसे आपको गरम महसूस हो अंदर घुठने के अंदर हीट चली जाए इस तरीके से बहुत अच्छे से यह से रप करके हलका सा ऐसे करना है दीमे से और हलके से यह मारी यह काल्ग मसल है यहां पर से नीचे की तरफ दीमे धीमे से यह पाइंट लेके आना है और य हमने तीन से चार राउंड देने पूरी विशाई करने के बाद यहां से स्टार्ट करना है यह यह असे दीमे-धीमे इस पर्षाइब करेंगा लाना है तो जिससे पैर जिनका अकड जाता है जिनके गुटने जूट जाते हैं उनका पैर हमेसा अकड जाता है तो अकड़ा वो नहीं अकड़ेगा धीमे दीमे और पेशन बहुत आराम से चलेगा यह टीटमेंट किसी भी उम्र में किसी को भी दे सकते हैं और आपने अभी देखा हुआ कभी स्कूल टाइम में जो छोड़े को में के बच्चिया हैं उनके गुटने भी टेड़ होते हैं उनको हम जैसे नौक नी बोलते हैं नौक नी में दोनों गुटने आपस में जुड़ जाते हैं उसके लिए भी यही टीटमेंट है और वो दिक्कत उनको नहीं आएगी इस तरीके से आराम से करते हैं और एक बाद दोबारा हम इसको ऐसे करेंगे और थोगा साइड में बैठके हलका सा इस हमारा नीजोत्रापी सेंटर रानी बाग में हैं रामजान की मंदर के बेस्मेंट में डेली में थैंक यू